हाय, आज के इस video में हम ये देखेंगे कि आप कौन सा lens ले सकते हैं, भाई lens के कौन से कौन से टाइप होते हैं, इस सब के बारे में आप एक डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं और आपको सब कुछ एकदम डिटेल में समझ में भी आ जाएगा। तो इसके पहले के video में जहाँ पे हम लोग ने आपको ये पूछा था और ये समझाया था कि कौन से कैमरास आप 2021 में ख़रीद सकते हैं, तो काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था कि यार lens कौन सा ले, कौन सा lens ले, कितना महंगा है यार ये lens, तो कौन सा हमारी कैटेगरी के लिए बेस्ट रहेगा, इसके बारे में एक डिटेल video बनाइए। तो ये video उसी के लिए है। पर यार काफ़ी लोगों ने ये भी कहा था कि मुझे ना वेडिंग के लिए स्पेसिफिकेशन दीजिए कि वेडिंग के लिए कौन सा lens लेना चाहिए। तो ये video में वेडिंग के साथ भी आपको कौन सा lens लेना चाहिए उस कैटेगरी के लिए भी हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। अब जब ये video इतना इम्पॉर्टेंट है, ये जानकारी इतनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गई है, तो प्लीज़ यार इस video को लाइक कर दो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हर वीक हम ऐसे इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आते हैं। एंड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो, Instagram पे तो आप डीएम करते ही हो, कमेंट सेक्शन खाली है उससे भी भर दो। प्लीज़ आप कहीं पे भी हमको कांटेक्ट कर सकते हो और कोई भी क्वेश्चन डाउट आपके सॉल्व हो जाएंगे। और ये बढ़ते doubts को देख के हम लोग ने इस संडे को एक लाइव सेशन Instagram पे रखा है। I hope आप सब लोग हमको वहाँ पे ज्वाइन करेंगे। रात को 8 बजे रखा है ताकि आप सब लोग उसे अटेंड कर सकें। तो जल्दी से आप इस video में जाते हैं और ये lens क्या है, कैसे हमको फंक्शन करना है, इसके बारे में जान लेते हैं। Lens आपकी आंखों की तरह होता है। जैसे आपकी आंखों से चीज़ों को देखते हो ना, lens आपका कैमरा की आंख होती है। आपका कैमरा जो होता है वो जो चीज़ देख सकता है वो एक lens के थ्रू देख सकता है। कैमरा तो बस एक बॉडी है। आप एक 1.5 लाख की बॉडी ले लो, पर जो lenses होते हैं लोग 4 5 6 lenses यूज़ करते हैं। एक lens 1 लाख का, 1.5 लाख का भी होता है और 25 से 50 हज़ार का भी होता है। एक बॉडी चाहे 1 लाख की हो, पर ये सारे lenses ही बहुत ज़्यादा महंगे हो जाते हैं। सोचिए क्यों? क्योंकि आप अगर lens में अच्छा इन्वेस्टमेंट करोगे, lens की क्वालिटी में अच्छा इन्वेस्टमेंट करोगे, आपकी आंखें जब तेज़ होगी तभी तो आपका दिमाग उस चीज़ को कैप्चर कर पाएगा। एक कैमरा एक दिमाग की तरह काम करता है, पर जो lens है उसको एक दृष्टि होती है और आप उस चीज़ को बहुत अच्छे से देख पाते हो। तो जो भी एक बुद्धिमान photographer होता है, जो एक होशियार एक्सपीरियंस photographer होता है, वो हमेशा lens को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है, कैमरा को कम इंपॉर्टेंस देता है। तो आपकी जो ये आंखें होती हैं ना, अगर आप एक आंख बंद कर दो ऐसे, और ये जो दूसरी आंख है, आप ये दूसरी आंख से, एक आंख से जितना देख पाते हो, आपका कैमरा एक 50 mm के lens से उतना देख पाता है।
जब आप एक फुल फ्रेम कैमरा यूज़ करते हो और उसके ऊपर एक 50 mm का lens लगाते हो, तो जितनी चीज़ आप आपकी एक आंख से देखते हो, आपका field of view, field of view मतलब आपकी दृष्टि का क्षेत्र, कितना आप उस क्षेत्र को देख पाते हो अपनी एक आंखें बंद करके, उसे हम नॉर्मल lens कहते हैं एक कैमरा का। जब एक फुल फ्रेम कैमरा के ऊपर आप एक 50 mm लगा दो तो आप एक आंख से देखने वाली जितनी चीज़ देखते हो, आपका कैमरा उतना ही देख पाता है। मतलब 50 mm का lens, नॉर्मल lens बहुत ही इम्पॉर्टेंट lens होता है। हर कैमरा की बॉडी के साथ एक 50 mm को लेना बहुत ज़रूरी होता है, चाहे आप कोई भी कैटेगरी में हो, चाहे आप एक स्पोर्ट्स photographer हो या wedding photographer हो, कोई भी कैटेगरी में हो, पर एक 50 mm का lens आपकी focal length जो 50 mm की होती है आपके साथ होनी चाहिए। अभी आप बोलोगे कि यार ठीक है, ये focal length क्या होता है? बहुत सिंपल है। आपका जो लास्ट एंड है ना आपकी lens का, वहाँ से लेके आपका कैमरा का सेंसर जहाँ पे आपकी इमेज फॉर्म होती है, उतना जो आपका डिस्टेंस है, उतना जो आपका डिस्टेंस है, उससे हम लोग mm कहते हैं, focal length कहते हैं, और 50 mm, 30 mm, 100 mm ऐसे उसको सब्जेक्ट करते हैं। जैसे लोग नहीं बोलते हैं ये लंबा वाला lens देना, वो छोटू वाला lens देना, उसको ऐसे नहीं बोला जाता है। हम लोग जो भी इंसान इस photography की फील्ड में पढ़ा लिखा होता है उसको ये लंबा छोटू lens ऐसे नहीं बोलता है, उसे focal length कहा जाता है। 50 mm, 60 mm, 100 mm हम ऐसे बात करते हैं, ठीक है। तो ये जो 50 mm है उसको हम लोग एक नॉर्मल lens कहते हैं। और अगर आपका कैमरा APS-C सेंसर है, अभी तक मैंने फुल फ्रेम कैमरा की बात की है, पर अगर आपका कैमरा APS-C है तो आपको 30 mm lens नॉर्मल lens की तरह काम करेगा। क्वेश्चन होगा कि APS-C के लिए 30 mm क्यों, फुल फ्रेम के लिए 50 mm क्यों? अगर आपको फुल फ्रेम क्या है, APS-C क्या है, उसके ऊपर एक डिटेल video चाहिए, कमेंट सेक्शन तो खुला है, डीएम कर दो। अगर ज़्यादा से ज़्यादा डीएम आ गए ना, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आ गए इस video के लिए, उसके भी ऊपर एक video बन जाएगा, एक डिटेल video जो आपको कभी भी, आप कोई भी कैमरा जानोगे और आपको समझ में आ जाएगा ये APS-C है या फुल फ्रेम है और इसके बीच में क्या डिफरेंस है। जब आप एक नॉर्मल lens की बात करें तो उसके बहुत सारे यूसेजेस हैं। जैसे कि अगर आप एक ब्राइड का गेटिंग रेडी शूट लेना चाहते हो, अगर आप एक पोर्ट्रेट फोटोग्राफ खींचना चाहते हो, अगर आप एक फ़ोटो जर्नलिस्ट हो, मतलब जो न्यूज़पेपर में जो लोग काम करते हैं उनके लिए भी 50 mm का lens बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि वो लोग काफ़ी बार स्ट्रीट photography और पोर्ट्रेट photography करते हैं।
अगर आप एक प्रोडक्ट photographer हो, ये सारी जगह पे आपको नॉर्मल lens की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हो जाएगी। एंड जैसे ही आप ये 50 mm के ऊपर चलने लगते हो, मतलब 70 mm, 100 mm, 200 mm, इसको हम लोग टेलीफोटो लेंसेज कहते हैं। टेलीफोटो लेंसेज क्यों? क्योंकि आपका जो ये क्षेत्र था, आपकी दृष्टि की जो ये क्षेत्र थी, आपका फील्ड ऑफ व्यू, मतलब जितना आप एक lens से देख पा रहे थे, उसका अब वो उंडा होता ही जा रहा है, मतलब वो नैरो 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 होता जा रहा है, वो क्लोजअप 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 होता जा रहा है, जिसके वजह से अब ये 50 mm, 70 mm, 100 mm, 500 mm तक पहुंचता है। अगर आप एक वेडिंग में कैंडिड photographer हो और आपको नेचुरल मोमेंट शूट करना है, सब लोग हंस रहे हैं, खेल रहे हैं और आपको उनको नहीं बताना कि आप उनका फ़ोटो खींच रहे हो, मतलब दूर से उनकी नेचुरल फ़ोटो ले रहे हो और उनको पता भी नहीं चल रहा है, तो आपको एक टेलीफोटो lens की ज़रूरत पड़ती है, जब आप एकदम दूर से उस इंसान को और उस मोमेंट को कैप्चर कर सकते हो। पर आप बताओगे ठीक है तो मैं कौन सा lens लूँ? 7200 mm का जो lens है वो बहुत ही बेस्ट lens है आपके लिए कैंडिड wedding photography के लिए, क्योंकि उसमें आप 70 से लेके 200 तक सारे जो focal length है उसको यूटिलाइज़ कर सकते हो। पर जैसे ही आप एक वाइल्ड लाइफ photography करने जाते हो, आपका जो शेर और चीता है ना वो सिर्फ 100 फीट की दूरी पे नहीं है, जैसे वेडिंग में वो आंटी सिर्फ 100 फीट की दूरी पे है, ये जो चीता है ये बहुत ज़्यादा दूर है। अगर वो 100 फीट की दूरी पे रहेगा ना कि तुम ही भाग जाओगे। तो ये जो वाइल्ड लाइफ photography है उसमें आपको ज़्यादा एम एम चाहिए, मतलब 200 एम एम, 300 एम एम, 400 एम एम, ऐसे इतने दूर से आपको उस चीज़ को कैप्चर करना है। अगर आप एक स्टेडियम में हो, स्पोर्ट्स photography करना चाहते हो, क्या आप स्टेडियम के अंदर जाके फ़ोटोज़ खींचने वाले हो? स्टेडियम के बाहर, बाउंड्री के बाहर जाकर भी आप एकदम छोटों से दिखने वाला सचिन तेंदुलकर को भी एकदम अच्छे से बड़ा दिखा सकते हो। क्यों? क्योंकि आपके पास वैसा lens है, आपके पास 400 mm, 300 mm, 500 mm इतने लंबे लेंसेज है, इतने टेलीफोटो लेंसेज है, तो आपको ये जो lens है इसके लिए यूज़ करना होता है। पर जैसे ही आप 50 mm के नीचे उतरने लगो, मतलब आप 50 mm के नीचे जाओगे तो क्या होगा, जितना आप अपनी एक आंख से देख पा रहे थे उसका और भी वाइड देखने लगोगे। जो चीज़ आप आपकी आंखों से भी नहीं देख पा रहे थे उससे भी ज़्यादा वाइड वाइड और वाइड देखते जाओगे। तो इसको हम लोग एक वाइड lens कहते हैं। और ये जो वाइड lens है आपको पूरी चीज़ जो होती है, बहुत सारी चीज़, बहुत सारे एलिमेंट्स एक ही फ्रेम में सब कुछ साथ में दिखा देता है।
और अगर आप एक संगीत शूट कर रहे हो या फिर आप एक वेडिंग में डेकोरेशन शूट कर रहे हो, आपको चाहिए कि ये सारा डेकोरेशन ना मेरा एक ही फ्रेम में आ जाए। आपको चाहिए कि इतना बड़ा रिसेप्शन का क्राउड मेरा एक ही फ्रेम में आ जाए, या फिर वो रिसेप्शन में ग्रुप फ़ोटो इतने सारे 25-50 लोग एक ही स्टेज पे आ गए हैं तो उसको भी मैं दूर से शूट कर सकूं और पूरा शूट कर सकूं, तब हम लोग वाइड lens यूज़ करते हैं। अगर आप एक वेडिंग में हो तो आपको 16 mm का जो focal length है वो सबसे बेस्ट रहेगा, क्योंकि 16 mm तक हद तक सारा जो डेकोरेशन है वो कैप्चर हो जाता है। पर अगर आप ऐसा सोचो कि यार नहीं, मुझे तो इंटीरियर photography करना है, तो 16 mm आपको बहुत ही कम पड़ेगा। मान लो मेरी बात, मैंने इंटीरियर photography की हुई है, 16 mm के बदले आपको 14 mm का रिक्वायरमेंट रहेगा, जहाँ पे वो जो एक छोटा सा रूम है वो भी आपको एकदम वाइड दिखाना है, ठीक है। उसके सारे एलिमेंट्स आपको एक ही फ्रेम में दिखाना है, उसका सोफ़ा से लेके उसका झुम्बर पूरा दिखाना है। उसके लिए आपको 14 mm का रिक्वायरमेंट रहेगा। पर अगर आप ऐसा बोलो यार नहीं, मुझे तो लैंडस्केप शूट करना है, मतलब आकाश, ये दरिया, ये सब कुछ मुझे एक ही फ्रेम में चाहिए, तो आपको और भी वाइड जाना पड़ेगा। ये एक focal length का कमाल होता है, ये आपकी रिक्वायरमेंट होती है। मतलब अगर आप ऐसा सोचो कि यार मुझे लैंडस्केप photography करनी है तो आपको और भी वाइड जाना पड़ेगा। पर फिर आप ऐसा सोचो कि यार नहीं, मुझे तो 360 डिग्री दिखाना है, मुझे तो और भी वाइड जाना है, एकदम ड्रामेटिक इफेक्ट बनाना है, तब ये जो ड्रामेटिक इफेक्ट है, जहाँ पे जो सीलिंग है, जो साइड के कॉर्नर्स है, वो भी सारे बेंड हो जाते हैं या एकदम सर्कल में दिख जाते हैं, तब आपको और भी नीचे मतलब 10 mm, 8 mm वहाँ तक लोग जाते हैं और उसको फिश आई lens कह देते हैं। तो ये जो तीन कैटेगरीज है कि 50 mm के ऊपर वाला, 50 mm के नीचे वाला, ये सारा कुछ मैंने आपको अभी समझा दिया और उसके क्या पर्पस है वो भी समझा दिया। पर फिर भी लोगों को बहुत ही क्वेश्चन होगा कि यार 50 mm क्यों और 50 mm फुल फ्रेम में और ए पी एस सी में 30 mm क्यों? इसका भी एक डिटेल video है कि ए पी एस सी क्या होता है और फुल फ्रेम क्या होता है। अगर आपको इसमें एक डिटेल video चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें। पर इसके बाद भी मैं जानती हूँ काफ़ी लोग मुझे कमेंट करेंगे कि यार ठीक है, आपने lenses के focal length के बारे में बताया, पर ये lenses के ऊपर जो वो लिखा होता है ना, ये 7200 या सिर्फ 16 mm prime lens, block lens, ये सारी जो चीज़ें होती है, कुछ लिखी हुई बातें रहती है, ये सारे स्पेसिफिकेशंस भी हमको जानने हैं, डिटेल में एक एक चीज़ जाननी है। अगर आपके बारे, अगर आपको ऐसा कुछ जानना है और अगर आपको कैमरा के अंदर क्या ऑपरेशंस है, क्या लाइटिंग होता है, स्टार्ट टू एंड सब कुछ एकदम डिटेल में जानना है, तो ऑफ कोर्स आप हमारा एक कोर्स ज्वाइन कर सकते हो जो हम लोग ने लॉन्च कर दिया है। उसकी सारी जानकारी आपको इस नंबर पे मिल जाएगी और कांटेक्ट कीजिए और ये पूरा कोर्स जानिए, समझिए। अगर इंटरेस्ट हो तो आप इनके साथ आगे बात भी कर सकते हो। काफ़ी लोगों ने जो हमारा कैमरा इन 2021 वाला जो video था उसमें कमेंट किया था कि यार ये तो बहुत ज़्यादा महंगा कैमरा है, आपने तो इस कैटेगरी में इसको डाल दिया।
क्या आप एक टेक्निक चाहते हैं जहाँ पे आप सस्ते से सस्ता, अच्छे से अच्छा, बेस्ट डील में एक कैमरा खरीद सकते हो? वही चीज़, वही lens, वही सारा, पर आपको एक थोड़ी सस्ते डील में मिल जाए। क्या आप ये टेक्निक जानना चाहते हो? कमेंट सेक्शन में लिखिए। अगर इस बारे में, इस टॉपिक के बारे में बहुत सारे कमेंट्स आए तो फिर हम एक ऐसा video बनाएंगे जहाँ पे आप सस्ते में और अच्छे में अच्छी क्वालिटी से ये कैमरा खरीद सकते हो। आई होप आपको ये video अच्छा लगा है एंड I know ये अच्छा video है, तो प्लीज़ इसको लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को। Instagram पे लाइव सेशन भी है, उसको ज्वाइन कर सकते हो, Instagram पे डीएम कर सकते हो। ये सारे ऑप्शंस यूट्यूब के कमेंट सेक्शन के साथ अवेलेबल है, प्लीज़ ज्वाइन करिए। एंड, uh, कुछ भी क्वेश्चन हो, कुछ भी डाउट हो, हम सब सॉल्व कर देंगे। Thank you so much by the way and see you soon.